मेरे अब्बा कोई नहीं है, कोई घर तो दिलाओ अंकल।
भी एंबुलेंस वाले को फोन करके बुला, के पास ड्राइवर नहीं है, किसी के पास डॉक्टर नहीं है।
इंसान खाएगा कैसे, खरीदेगा कैसे, क्या करेगा? ऐसे तो इंसान भूखा ही मर जाएगा ना।
हम लोग रेंट देंगे, काम वगैरह बंद है कि लाइट बिल भरेंगे।
तो अभी कहाँ जाएंगे बताओ ना।
Prahar Times की news देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें।
मैं हूं Firoj hashmi, आप देख रहे हैं Prahar Times. क्या है देश की हालात, भारत देश किस दौर से गुजर रहा है, ये किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है। हर कोई 22 मार्च से घर में कैद है। क्या करें, सब्र का बांध टूट रहा है, लेकिन कोरोना महामारी से जंग लड़ना है और सरकार के नियमों का पालन करना है। जनता कर्फ्यू 22 मार्च का पहला दिन था और आज 4 महीने धीरे-धीरे बीत गए हैं। जिस तरह से ट्रेनें ठप हो गई, ठीक उसी तरह से ये देश की जनता घरों में कैद हो गई। आज मैं एक बार फिर आपके सामने कुछ ऐसे मुद्दे लाए हैं जो लोगों की मन की बात मन में रखे हैं। आज उनकी आवाज़ शासन प्रशासन तक पहुंचाना चाहते हैं, जो अभी तक किसी ने नहीं दिखाया है, न सोचा होगा। हम ज़्यादा दूर नहीं बल्कि ठाणे ज़िले के मुंब्रा शहर की बात करते हैं। मुंब्रा शहर की हालात क्या है? 22 मार्च यानी जनता कर्फ्यू पहला दिन और उसके बाद क्या हुए बंद, हम आपको बताते हैं। मार्केट बंद, बस ट्रेन बंद, प्लेन बंद, हॉस्पिटल बंद, मस्जिद बंद, मंदिर बंद व अन्य धार्मिक स्थल बंद। जनता की जीवन जैसे थम सी गई थी। शुरुआती दिनों का असर तो रहा है, बाद में कुछ बदलाव हुए हैं। बहरहाल लोगों ने मन बना लिया है, क्या हमको इसी हाल में जीना है, इसी हाल में मरना है, किन किन मुसीबतों का सामना करना है। मुद्दा नंबर 1, शुरुआती दिनों में अगर कोई बीमार हो गया तो कोई डॉक्टर देखने को तैयार नहीं था। मुद्दा नंबर 2, घर में राशन नहीं, बैंक में पैसा खत्म, कोई मदद को तैयार नहीं था। मुद्दा नंबर 3, हॉस्पिटल जाने को एम्बुलेंस नहीं, उसके बावजूद 4 महीने किसी तरह से जनता ने निकाल दिए। लेकिन आज एक बात और बताना चाहूँगा, लेकिन आज जनता ने किन किन चीज़ों का सामना कर रहे हैं। पहला लाइट बिल, दूसरा दुकान मकान का किराया, लोन पे लिया हुआ बाइक, घर या अन्य चीज़ें हो उसका ईएमआई, फिर भी मुसीबतों से लड़ना जानते हैं, जीना जानते हैं। और इस बीच कोई पहचान वाला सामने आ जाए तो ऐसा लगता था कि कुछ मांग न ले, इसलिए मुंह मोड़ लिया करते थे। इतना ही नहीं, जब किसी व्यक्ति का या पहचान वाले का फ़ोन आता था तो ऐसा लगता था कुछ मांग न ले। कैसे कैसे जनता एक एक दिन गिनकर 4 महीने निकाल दिए। आज मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यह आम जनता का सवाल है जो उनके मन में है, हम आपको बता रहे हैं। इतनी मुसीबतों का सामना करके फिर भी हम जीना जानते हैं। लोगों ने अपने त्योहारों में, फेस्टिवल में भी लोगों की खुशी में अपनी खुशी समझा और त्यौहार नहीं मनाई, बल्कि त्यौहार के पैसों से अपने अड़ोस पड़ोस जान पहचान के लोगों की मदद की, मदद करने से पीछे नहीं हटे। एक बात और हम आपको बता दें, मुंब्रा शहर 12 से 14 लाख की आबादी वाला शहर की बात करते हैं। यहाँ पर किन किन मुद्दों पर फोकस डालना चाहिए, किन चीज़ों में राहत चाहिए, वो हम आपको बताते हैं। पहला, दुकान और मकान का किराया, और दूसरा लाइट बिल, और तीसरा सबसे अहम मुद्दा, मरने के बाद कब्रिस्तान। कब्रिस्तान, स्कूलों की फीस में रियायत मिले, हॉस्पिटल में रियायत मिले, हॉस्पिटल में रियायत मिलना चाहिए। इसलिए रियायत क्योंकि मुंब्रा कौसा में गिनती के हॉस्पिटल खुले हैं और लंबी लंबी बिलों का आना किसी सदमे से कम नहीं है, क्योंकि हमारे बैंक बैलेंस 4 महीने से जीरो हो चुका है। इस शहर को जो अपना समझते हैं, चाहे वो नेता हो या अभिनेता या समाज सेवक, उन्हें चाहिए इन गरीबों की बात सरकार से करें या अपने बल पर या अपने पावर पर इन सब मुद्दों पर राहत दिलाने का काम करना चाहिए। नहीं तो ये जनता इन सब चीज़ों को कभी नहीं भूल पाएगी और उन्हें चुनाव तक इंतज़ार रहेगा। जनता अपनी कीमती वोट देकर जवाब देगी। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे और इसी के साथ समाज राजनीति से जुड़ी हुई खबरों को देखने के लिए देखते रहे Prahar Times.